11 प्लास आज से आपका मायोजी प्लास खुल है आप एक कॉपी बना लेंगे और जो कुछ में बोड में हम लिखेंगे आप उस कॉपी में नूट करेंगे और अच्छी तरह से उसको पढ़िए याद करेंगे और जहां समझ में नहीं आएगा आप पूछेंगे आज आपको बतला रहे हैं की इंट्रोडक्शन आप बाइलोजी को टीजे क्लास से पढ़ते आए हैं नाइन्थ क्लास में आपका बाइलोजी बुक अलब हो गया हुगा एथ क्लास तक आप एक साथ साइंस में पढ़ते हुगे आपको बाइलोजी क्लास से आपका बाइलोजी अलब हो गया हुगा यह बाइलोजी का अड़ क्या होता है यह बाइलोजी सब्द जो है वह दो वर्ड के मिन्ने से बना है एक है बायोज जिसका अड़ होता है लाइल और दूसरा है लोगोज लोगोज से ही लौजी सब्द बना है लोगोज से ही इसकी उत्पति भी है इसका अड़ोजी मिन्स होता है तुआ स्टड़ी यानि जिसके द्वारा उसका अध्यन करते हैं हमने यहां लिखा है लोगोज डिसकस उसके बारे में जानकारी प्राव्ट करते हैं यह हुआ बायोजी अब बायोजी को हम दो भाग में बार्ट दिये हैं यह बास्तों में बायोजी की दो शाखाएं हैं बायोजी को हिंदी विभूते न जिब विज्यां तो इसकी दो शाखाएं है एक है बाट्टे और दूसरा है जुलजी बाट्टे हैं अंतरगर्ट हम लोग यहां लिखें बाट्टे हर्ग्स यानि हर्ग्स का आठवा साथी पौधा हम पौधा के बारे में अध्यन करते हैं तो यह है हमारे जिब विज्यान की वो शाखा कहलाती है बनस्पती विज्यान जिसको हम अंगरेची में बाट्टे करत और यदि हम एनिमल्स के बारे में अध्यान करते हैं जो कार्ट हुआ एनिमल्स और लोजी हुआ ट्वस्टरडी अध्यान तो जी बिग्यान की वो शाखा जिसके अंतरगर्थ हम विभिने जन्तूं के बारे में अध्यान करते हैं ये कहलाता है प्राणी मिज्ञान इसी को बोलते न जुलाजी तो आपका वाटने और जुलाजी पहले तो अलग था लेकिन अब आपको एक साथ पढ़ना है बाईलोजी ही पढ़ना है जानना है जिसमें आपको पेड़ पौधे के बारे में भी जानना है और जीब जन्तूओं के बारे में भी जानना है क्योंकि पधे भी सजीब है और जन्तू तो सजीब है इसलिए दोनों के बारे में आपको जानना है अब कुछ इसकी मुख्य शाखाएं एक बाईलोजी की उसी के बारे में आप पहले जानने थी कि आपको उन मुख्य शाखाओं में 11 क्लास में क्या पढ़ना है और 12 क्लास में क्या पढ़ना है तो